श्रीमत्री आनंदी बेन पटेल, उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री, योगी आधित्यनाज जी, उपमुख्य मंत्री, केशो प्रसाद मौर्य जी, बिजेश पाठक जी, केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे वरिष्ट सहयोगी और यही लखनों के प्रतिनी जी, स्रिमान राजनाज स्री जी, विभिन देशों से आए, सभी वरिष्ट महानुभाव, यूपी के सभी मंत्रीगण और ग्लोबल इन्वेस्टर समीट में पधारे, इन्डेश्ट्री जगत के सम्मानिय सदस्य, ग्लोबल इन्वेस्टर फ्रटेनिटी, पॉलिशी मेकर्स, कॉर्परेट लीडर्स, देवी और सजनों, आप सभी का ग्लोबल इन्वेस्टर समीट में बहुत बहुत स्वागत है, आप सोच रहे होंगे कि मैं मुख्य अतिती होने पर भी ये स्वागत की जिम्मेदारी क्यों उठा रहा हूं, ये इसलिए क्योंकि मेरी एक और भूमिका भी है, आप समने मुझे भारत के प्रधान मंत्री के साथ साथ उत्तर प्रदेश का साउसत भी बनाया है, उत्तर प्रदेश के प्रती मेरा एक विशेश दे है और यूपी के लोगों के प्रती मेरी एक विशेश जिम्मेदारी भी है, मैं आज उस दाईत्व को भी निभाने के लिए आज इस समीट का हिस्सा बना हूँ, और इसलिए मैं देश बिदेश से यूपी आने वाले आप सभी इन्वेस्टर्स का अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ, साथ्यों उत्तर प्रदेश की धर्ती अपने सांस्कूर्तिक भैभव, गरोवशाली इतिहास और समृत्य विरासत के लिए जानी जाती है। इतना सामर्त होने के बावजूद, यूपी के साथ कुछ बातें जुड़ गई थी। लोग कहते थे, यूपी का विकास होना मुश्किल है, लोग कहते थे, यहां कानून विवस्ता सुधरना ना मुम्किन है। यूपी बिमारी राज कहलाता था, यहां आए दिन हजारों करोड के गोटाले होते थे, हर कोई यूपी से अपनी उमीदे छोड़ चुका था, लेकिन सिरफ पांचे साल के भीतर यूपी ने अपनी एक नई पहचान स्थापित कर ली है, और दंके की छोट पर कर दी है। अब यूपी को सूसासन से गुड गवर्नन से पहचाना जा रहा है, अब यूपी की पहचान बहतर कानून व्यवस्ता, शांती और सिर्था के लिए है, अब यहाँ वेल्स क्रियेटर्स के लिए निच्च नए आउसर बन रहे हैं। बीटे कुछ वर्षों में आदुनिक इंफ्रस्रक्टर, उत्तर प्रदेश के इस इंफ्रस्रक्टर की जो पहल है, उसके परणाम नजर आ रहे हैं। बिजली से लेकर कनेक्टिविटी तक हर छेत्र में सुधार आया है। बहुत जल्गर यूपी देश के उस एकलोते राज्य के तौर पर भी जाना जाएगा। जहां पांच इंटरनेशनल एरपोर्ट है। डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर से यूपी सीधे समुद्र से जुड़ रहा है गुजरात और महरास्त के पौर्ट से कनेक्ट होता जा रहा है। इंफ्रास्टेक्टर के साथ साथ यूपी में सरकारी सोच और एप्रोच में इज अब डूइंग विजनेस के लिए सार्थक बनलावाया है। साथ यूपी एक आशा एक उम्मीद मन चुका है। भारत अगराज दुनिया के लिए ब्राइट स्पॉट है तो यूपी भारत के ग्रोथ को ड्राइव करने वाला एक एहम नित्रुत्व दे रहा है। साथियों आप सभी इंडिस्ट्री के दिग्ज यहां है। आपने से दिक्तान को एक लंबा अनुभव भी है। दुनिया की वर्तमान सिती भी आप सभी से छुपी नहीं है। आप भारत की इकोनामी के आज के सामर्थ और यहां के मैक्रो और माइक्रो इकोनामिक फंडामेटल्स को भी बहुत बारीकी से देख रहे हैं। आखिर पैंडेमिक और वर के शौक के बहार निकलकर भारत फास्ट पेज ग्रोइन इकोनामी कैसे बना है। आज दुनिया की हर क्रेडिबल वोईस ये मानती है कि भारत की अर्थ वबस्ता ऐसे ही तेजी से आगे बढ़ती रहेगी। आखिर ऐसा क्या हुआ कि वैस्वीर संकट के इस दौर में भारत ने ना सिर्फ रेजिजिन दिखाया बलकि रीकवरी भी उतनी ही तेजी से की। साथियों इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है भारतियों का खुद पर बढ़ता बरोसा, खुद पर आत्मविश्वास। आज भारत के यूद की सोच में, भारत के समाज की सोच और एस्पिरेशन्स में एक बड़ा बडलाव देखने को मिल रहा है। आज भारत का हर नागरिक जादा से जादा विकाज होते देखना चाहता है। वो अब भारत को जल्द से जल्द विश्शित होते देखना चाहता है। भारत के समाज की एस्पिरेशन्स आज सरकारों को भी पुश कर रही हैं। और यही एस्पिरेशन्स विकाज के कारियों में भी गती ला रही है। और साथियों मत भुलिये कि आज आप जिस राज्य में बैठे हैं उसकी आबादी करीब करीब 25 करोड है। दुनिया के बड़े बड़े देशों से भी जादा सामर्थ अकेले उत्तर प्रदेश में है। पूरे भारत की तरह ही आज यूपी में एक बहुत बड़ी एस्पिरेशनल सुसाइटी आपका इंतजार कर रही है। साथियों आज भारत में सोचल, फिजिकल और डिजिटल इंफ्रास्टेक्टर पर जो काम हुआ है। उसका बड़ा लाब यूपी को भी मिला है। इस कारण आज यहां समाज सोचली और फाइनेंसली बहुत अधित इंक्लूजी हो चुका है। कनेक्टेड हो चुका है। एक मार्केट के रुपे भारत अब सीमेस हो रहा है। सरकारी प्रक्रियाएं भी सरल हो रही है। मैं अक्सर कहता हूँ कि आज भारत आउट आप कंपल्सन नहीं बलकि आउट आप कंविक्शन रिफॉर्म करता है। यही कारण है कि भारत 40,000 से अधिक कंप्लाइंसिस को खत्म कर चुका है। दर्जनों पुराने कानूनों को खत्म कर चुका है। साथियों, आज भारत सही मायने में स्पीड और स्केल के रास्ते पर चल पड़ा है। एक बहुत बड़े वर्क की बेसिक जरुतों को हमने पुरा कर लिया है। इसलिए वो एक लेवल उपर की सोतने लगा है, आगे की सोतने लगा है। यही भारत पर बरोसे का सबसे बड़ा कारण है। साथियों, कुछ दिन पहले भारत सरकार का जो बजेट आया है। उसमें भी आपको यही कमिट्मेंट साप साप दिखेगा। इंफ्रास्ट्रक्टर पर रेकॉर्ड खर्श आज सरकार कर रही है। और हर वर्ष इसको हम बढ़ा रहे हैं। इसलिए आज आपके लिए इंफ्रास्ट्रक्टर में इंवेस्ट्मेंट के नए मौके मन रहे हैं। आज आपके लिए हेल्थ, एजुकेशन, सोचल इंफ्रास्ट्रक्टर में इंवेस्ट्मेंट के भी अनेक आउसर है। ग्रीन ग्रोथ के जिस रास्ते पर भारत चल पड़ा है। उसमें तो मैं आपको विशेश रुप से आमंत्रित करता हूं। इस वर्ष के बजेट में 35,000 करोर रुपिये तो हमनें सिर्फ एनरजी ट्रांजीशन के लिए रखे हैं। ये दिखाता है कि हमारा इरादा क्या है। मिशन ग्रीन हाइड्रोजन हमारे इसी इरादे को बुलंद करता है। इस बजेट में इस से जुड़ा पूरा इको सिस्ट्रीम विक्सित करने के लिए अनेक कदम उठाए गए है। इलेक्ट्रीक मॉबिलिटी की ट्रांस्फोर्मेशन के लिए एक नई सप्लाई और वैल्यू चेंड हम विक्सित कर रहे हैं। साथियों मुझे खुशी है कि नई वैल्यू और सप्लाई चेंड विक्सित करने के लिए यूपी आठ एक नया चेंपियन बनकर उबर रहा है। परंपरा और आदूनिक्ता से जुड़े उद्योगों का मसमेश का एक बहुती ससक्त नेटवर्क आज उत्तर प्रदेश में वाइपरेट है। यहां बदोही के कालीन और बनारसी सिल्क है बदोही कारपेट क्लस्टर और वारणसी सिल्क क्लस्टर भी और उसकी वज़े से यूपी भारत का टेक्स्टाइल हब है। आज भारत के कूल मोबाइल मैनुफैक्टरिंग में 60% से भी जादा मोबाइल अकेले उत्तर प्रदेश में होता है। मोबाइल कंपोनेंट की सबसे जादा मैनुफैक्टरिंग भी यूपी में ही होती है। अब देश के दो डिफेंस कोरिडोर्स में से एक यूपी में बन रहा है। यूपी डिफेंस कोरिडोर पर तेजी से काम चल रहा है। आज made in India defense equipment की डिमान निरंतर बढ़ रही है भारतिय सेना को भी हम अधिक से अधिक made in India defense system defense platforms देने के लिए प्रतिबद्ध है और इस महान काम का नेतुर्त्वा इसी लखनाव की धर्ति के हमारे कर्मवीर राजनाथ सीजी समाल रहे हैं ऐसे समय में जब भारत एक vibrant defense industry का विकास कर रहा है तो first mover advantage आपको जरूर लेना चाहिए साथियों उत्तर प्रदेश में तो dairy, fisheries, agriculture और food processing sector में अनेक संभावन आए हैं फल और सब्जियों को लेकर उत्तर प्रदेश में बहुत diversity है एक ऐसा sector है जिसमे अभी भी private sector की हिस्सेदारी बहुत सिमित है आपको जानकारी होगी कि food processing के लिए production link incentive PLI team लेकर हम आये हैं इसका लाब आपको जरूर उठाना चाहिए साथियों आज सरकार का ये प्रयाद है कि इंपूर्ट से लेकर post harvest management तक एक आधुनिक ववस्ता किसानों के लिए बने छोटे इंवेस्टर्स एगरी इंफ्रा फंड का उप्योग कर सकते हैं इसी प्रकार देश भर मैं एक बहुत बड़ी storage capacity विक्सेट करने के लिए budget में हमने प्रावधान किया है ये भी छोटे निवेस्टर्सकों के लिए बहुत बढ़िया मोका है साथियों आज भारत का बहुत अधिक हमारा focus crop diversification पर है छोटे किसानों को जादा साधन दे दे और उनकी input cause गटाने पर है इसलिए natural farming की तरफ हम तेजी से बढ़ रहे हैं यहाँ यूपी में गंगा के किनारे दोनों तरफ पांच किलोमेटर छेतर में natural farming शुरू हो गई है अब इस वर्ष के budget में हमने किसानों की मदद के लिए 10,000 bio input resource center बढाने की गोच्णा की है यह natural farming को और अब्जिक पूच्छा ही करेगा इसमें भी private entrepreneurs के लिए investment की अनेग संभावनाए है साथियों भारत में एक और नया अब्यान हमारे millets को लेकर के शुरू हुआ है भारत के ये millets आम तोर पर लोगों की बादा में उसको मोटा अनाच कहते हैं और उसकी कई varieties है विश्व बादार में उसके पहचान बने इसके लिए आपने budget में सुना होगा हमने इस millets को मोटे अनाच को एक नया नाम दिया है श्री अन्न ये श्री अन्न जिसमें nutrition value बहुत अधीक है ये super food है जैसा स्रीफल का माध्यम है महात्मय है वैसा ही स्री अन्न का भी महात्मय बनने वाला है हमारे ये प्रयास है कि भारत का श्री अन्न ग्लोबल nutrition security को एड्रेस करें दुनिया इस वर्ष को international year of millet के रुपे भी मना रही है इसलिए एक तरफ हम किसानों को स्री अन्न के उत्पादन के लिए motivate कर रहे हैं वहीं दूसरी तरफ इसके लिए global market का भी विस्तार कर रहे हैं food processing sector से जुड़े साथ ही ready to eat और ready to cook स्री अन्न के प्रोडक्स में संभावनाय तलाश सकते हैं और मानोजात की बड़ी सेवा भी कर सकते हैं साथियों उत्तर प्रदेश में एक और विशह में बहुत प्रसंशनिय काम हुआ है ये काम education और skill development से जुड़ा है महायोगी गुरु गोरगनास आयूस उनिवर्सिटी अटल भी हरी बातपाई हेल्स उनिवर्सिटी राजा महेंदर प्रताप्सी उनिवर्सिटी मेजर ध्यांचन स्पोर्ट उनिवर्सिटी कि ऐसे अनेक संस्थान अलग-अलग skills के लिए युवाओं को तयार करेंगे मुझे बताया गया है कि skills development mission के तहट अभी तक UP के 16 लाग से हथिक युवाओं को अलग-अलग skills में train किया गया है यूपी सरकार ने पीजी आई लखनाओ आयाइटी कानपुर में artificial intelligence से जुड़े courses भी शुरू किये हैं और मैं जब अभी आ रहा था तो सिख्षा का जिनकी जिम्में होती है हमारी गवर्नर साहवान चांसेलर के रूप में वह काम देखती हैं उन्होंने मुझे बताया कि उत्तर प्रदेश के लिए बड़े गर्व की बात हैं कि नेक एक्रिडेशन में इस बार उत्तर प्रदेश की चार युनिवर्सिटी ने हिंदुस्तान को अपना लोहा मनवा दिया है मैं सिख्षा जगत से जुड़े लोगों को और चांसेलर मेडम को रिजरे से अभिनंदन करता हैं देश के स्टार्ट अप रिवेलुशन में भी यूपी की भूमी का लगातार बढ़ रही है आने वाले कुछ वर्षों में हंड्रेड इंक्युवेटर्स और तीन स्टेट अप दे आर्ट सेंटर्स को स्थापित करने का लक्ष यूपी सरकार ने रखा है यानि यहां आने वाले इंवेस्टर्स को टालेंटेड और स्कील युवाओं का एक बहुत बड़ा पुल भी मिलने जा रहा है साथियों एक तरफ डबल इंजिन सरकार का इरादा और दूसरी तरफ संभावनाओं से बरा उत्तरपदेश इससे बहतर पार्टनर्शिप हो ही नहीं सकती ये जो समय है इसको हमें गवाना नहीं चाहिए भारत की सम्रुद्धि में दुनिया की सम्रुद्ध निहित है भारत के उजवल भविश में दुनिया के उजवल भविश की गारंटी पड़ी है सम्रुद्धि की स्यात्रा में आप सब की भागिदारी बहुत ही महत्वपुण है ये निवेश सब के लिए शुभ हो मंगल हो इसी कामना के साथ इन्वेस्टमेन के लिए आगे आये हुए देश और दुनिया के सभी इन्वेस्टर्स को मैं अनेक अनेक शुभ कामनाय देता हूँ और उत्तर प्रदेश के एमपी के नाते में आपको बड़ोसा देता हूँ कि उत्तर प्रदेश के आज की सरकार उत्तर प्रदेश के आज की बिरोक्रसी प्रगति के राह पर द्रड संकल्प हो करके चल पड़ी है वो आपके सपनों को साकार करने के लिए आपके संकल्पों को सिद्ध करने के लिए पूरे सामर्थ के साथ अगरदूत्वन करके आपके सात कड़िये इसी विश्वास के साथ मैं फिर एक बार देश वर दुनिया के इंवेस्टरस को मैं हमारे उत्तर प्रदेश की धर्दी पर निमंत्रन करता हूँ, स्वागत करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, स्वाइश करता हूँ, बहुत थी ओदेंस। स्वाइश ख़вой ऐख धन्यवार झाल झाल